परिवारिक मामला है और परिवार में जो भी चल रहा है परिवार के लोग सक्षम है इस चीजों को देखने के लिए रांची के रिम्स में पिता का हाल जानने जब तेजस्वी पहुँचे तो कुछ इस अंदाज में तेज प्रताप पर पूछे गए सवाल का जवाब देगा ये तो हर कोई जानता है कि पत्नी अश्वरिया से मनमटाओ के बाद लालू के बड़े बेटे तेज प्रताप घर छोड़ कर निकल गए हैं लेकिन ये खबर किसी को नहीं कि वो लोटे के लगा तीन नवंबर को तेज प्रताप अपने पता लालू का हाल जानने रिम्स आये थे लेकिन फिलहाल उनका पता ठीका ना ठीक से किसी को मालूम नहीं इसी पारिवारिक तनाव के बीच तेजस्वी यादव, रिम्स आये तो बड़े भाई पर पूछे गए सवाल को निजी बता कर पल्ला जालने लगे पहले सही लालू परिवार मुकदमों की मार जहिल रहा है अब पतनी आश्वर्या से तलाक की अरजी लगा कर तेज प्रताप घर से जो निकले तो लोटे नहीं कयास था कि दिवाली न सही लेकिन छोटे भाई तेजस्वी के जन दिन पर वो लोटेंगे मगर ऐसा भी नहीं हुआ वेसे लालू ने तलाक के मुद्दे पर तेज प्रताप को इंतजार करने की सलाह दी थी मगर उनकी भी सलाह नहीं मानी गई इस वज़ा से लालू बेहत तनाओ में है डॉक्टरों की माने तो वो एक साथ पांच से छे घंटे के नींद न लेकर टुकडों में इसे पूरा कर रहे हैं उन्हें 14 से 15 किस्म की दवाईया दी जा रही है इंसुलिन की मात्रा भी बढ़ाई गई है जाहिर है कि लालू की खराब सेहत, कानूनी पचलो, पार्टी का जिम्मा और अब तेज प्रताब की वज़ा से उपजे तनाओ को अकेले तेजस्वी जिल रहे हैं इस बीच चुनावी गहमा गहमी भी बढ़ गई है तेजस्वी को इन सब के बीच तालमेल बिठाने में दिक्कते आना लाज़नी है